गुड मॉर्निंग बच्चों, चैप्टर थर्टीन दावत की अदावत जो हम आधा पढ़े थे, आज हम आगे पढ़ेंगे। देखो, मैं अपनी मकान की ओर चल रहा, रास्ता में नकीराम ने से भेंट हो गई। वे इसी ज़िले से में रेलवे का राहुलगंज नामक स्टेशन के स्टेशन मास्टर थे। मेरा कुछ एहसान उन, उनके ऊपर था, इसीलिए मेरे लिहाज लिहाज करते थे। नमस्कार प्रणाम के बाद मैंने पूछा, कहिए कहाँ जा रहे हैं? दो महीने की छुट्टी मैंने मांगी थी जो मंजूर हो गई। एक हफ्ते के मैं घर जा, जाने वाला हूँ। आज कुछ साम, सामान खरीदने शहर आया था। आप तो कभी आते ही नहीं हैं। कई बार प्रार्थना की कि रात वहीं बसेरा कीजिए। अच्छा आऊँगा, हो सका तो आपके जाने से पहले ही आऊँगा। क्या हुआ बच्चों, वो गुस्से में अपने मकान की ओर जा रहे थे। उन वो कोई किसको उन्होंने देखा? वो नेकीराम को। तो उस वो का वो कौन थे? वो नेकीराम वो थे उनके ज़िले के पास में एक राहुलगंज नाम का स्टेशन था, उसके स्टेशन मास्टर थे। उनका कुछ एहसान था उनके ऊपर, लेखक का कुछ एहसान था। तो उन्होंने नमस्कार प्रणाम के बाद पूछा, कहिए कहाँ क्या कीजिए, वो पूछा। तो उन्होंने कहा कि मैंने दो महीने की छुट्टी मांगी थी जो मंजूर हो गई है, एक हफ्ते में अपने घर जा रहा हूँ, आज कुछ सामान खरीदने शहर आया था, ऐसा बोला। और मैं तो आपको कई बार बोल चुका हूँ, हमारे घर आइए, कुछ देर के लिए रहिए, रात भर के लिए रहिए, ऐसा बोला। तो उन्होंने कहा कि अच्छा आऊँगा, हो सके तो आपके जाने से पहले आऊँगा। उस समय मैं भूखा प्यासा था, अधिक बातें नहीं कर सकता था। मैं किसी तरह गिरता पड़ता घर पहुंचा। तीन दिन तक मुरारी, मुरली, मोधे या मोहन किसी को आज सूरत तक न दिखाई पड़ा। चौथे दिन सबके सब साथ ही मेरे मकान पर आए। पूर्व इसके कि मेरा पार चढ़े, उन सबने हंसना शुरू कर दिया। और ईश्वर झूठ न बोल कह, न कहलाता, पंद्रह मिनट तक लगातार हंसने ही हंसते ही रहे। मैं खड़ा दांत पीसता रह गया। क्या हुआ बच्चों, उन स, उसी समय जो नेकीराम मिला तो उन्हों वो बहुत भूखे प्यासे थे, तो और बात नहीं कर सकते, बोले उनको और वहाँ से चले गए। वो गिरता पड़ते कैसे घर पहुँच गए। तीन दिन तक उन्होंने उनके दोस्त मुरारी, मुरली किसी को नहीं देखा।
फिर जब चौथे दिन उनके मकान पर सब आए और पंद्रह मिनट तक उनको देखकर हंसना शुरू कर दिए जो बंद ही नहीं कर रहे थे। और वो कैसे खड़े थे? वो लेखक दांत पीस कर खड़े रह गए थे। मुरनी ने हँसते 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 हुए कहा, देखो, जब तक तुम हमें, हम लोगों के एक दावत न दे दे लोगे, तब तक हम लोग तुम्हें इसी तरह बेवकूफ़ बना, बनाकर छाया का करेंगे। क्या हुआ बच्चों? तुम अगर हमें दावत, वो लेखक को बोले, तुम अगर हमें दावत नहीं दोगे तो ऐसे ही तुमको बुद्धू बनाते रहूँगा और तुम्हारे ऊपर हँसते रहेंगे बोले। किसी तरह अपना गुस्सा पीते हुए मैंने कहा, अपने घर पर तो नहीं तो मैं तुम लोगों को दावत दे नहीं सकता। मेरी पत्नी तुम लोगों का समाज की तलछट समझती नहीं। राहुलगंज चलोगे? छोटी लाइन से तीसरी स्टेशन है। यहाँ पर बड़ी रमणीक स्थान है। वहाँ की स्टेशन मास्टर मेरे मित्र, वह दावत का सारा प्रबंध कर कर रखे हैं। तो उन्होंने कहा हाँ ज़रूर दूँगा। गुस्सा को शांत रखते हुए उन्होंने कहा कि ज़रूर दावत दूँगा, लेकिन मेरी पत्नी तुम्हारे ये ये सबको नहीं समझेगी, तुम्हारी ये शैतानियों को शैतानियों को। राहुलगंज चलेंगे। तीसरी लाइन से छोटी, तीसरी लाइन, छोटी लाइन से तीसरी स्टेशन पर है। बहुत ही अच्छा जगह है और वहाँ के स्टेशन मास्टर जो है मेरे मित्र है, वो सारे प्रबंध करवा देंगे, ऐसा उन्होंने कहा।